Hello friends, Meenu kitchen and garden zone में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, मैं फिर आ गई हूँ आपके लिए एक प्यारा सा वीडियो लेकर। और आज हम जिस प्लांट के बारे में बात करेंगे दोस्तों, इस प्लांट का नाम है मरवा। और वन तुलसी के नाम से भी दोस्तों ये प्लांट जाना जाता है बहुत सी जगहों पर। और बहुत सी जगहों पर दोस्तों इसको अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो दोस्तों, आज मैं इसी प्लांट मरुआ की बात करूँगी। और ये देखने में आप देख लीजिए, बिल्कुल तुलसी के प्लांट की तरह ही होता है और उसी की तरह इस पर मंजीरी भी निकलती है। और दो तरीके के दोस्तों ये प्लांट आते हैं और एक पर तो दोस्तों जो मंजीरी में छोटे छोटे फूल होते हैं वो वाइट कलर के होते हैं, जिस तरीके से आप मेरे इस प्लांट पर देख रहे हैं। और एक जो प्लांट होता है उसकी मंजीरी में छोटे छोटे पर्पल कलर के फूल फूल आते हैं। तो वो जो प्लांट होता है दोस्तों, वो इतना बेनिफिट नहीं देता जितना कि ये सफ़ेद फूलों वाला प्लांट देता है। तो आप जब भी लगाइए, यही सफ़ेद प्लांट के जो फूल हैं, फूल वाला मरवा प्लांट है, इसी को लगाइएगा दोस्तों। और बीज से दोस्तों ये इजीली लग जाता है, कटिंग से भी ये लग जाता है। कटिंग से थोड़ा दोस्तों टाइम लगता है, लेकिन बीज से आप देख लीजिए, ये वाला प्लांट जो आप देख रहे हैं, ये मैंने बीज से ग्रो किए हुए हैं दोस्तों। और इन्हें लगाए हुए अभी मुझे सिर्फ एक ही महीना हुआ है और आप इसकी ग्रोथ देख लीजिए कितनी अच्छी हो रही है और कितना हरा भरा ये प्लांट है दोस्तों। और इसकी जो भी मंजीरी आती हैं दोस्तों, वो आप ऊपर से कट करते रहिएगा, जैसे कि हम तुलसी की जो मंजीरी होती है वो कट कर देते हैं। और अगर आप दोस्तों इसकी मंजीरी कट करते रहेंगे तो ये बीज नहीं बना पाएगा और हरा भरा रहेगा। तो अगर आपको बीज के लिए चाहिए, बीज चाहिए तो फिर आप इसकी मंजीरी रख सकते हैं। अदरवाइज़ दोस्तों इसकी मंजीरी ऊपर से आप कट करते रहिए। और मैंने इस प्लांट में थोड़ी सी मंजीरी जो है वो रखी हुई है, क्योंकि मुझे इसके बीज चाहिए थे, तो मुझे अभी और भी प्लांट बनाने हैं, इसलिए मैंने इस पर जो मंजीरी है वो कट नहीं की है कुछ। तो बाकी दोस्तों इसकी मिट्टी के बारे में मैं आपको बता दूं तो मिट्टी दोस्तों इसको आधा हिस्सा आप मिट्टी ले लीजिए और आधा हिस्सा आप इसमें खाद मिक्स करके लगाइए। बहुत ज़्यादा रिच सॉइल इसे नहीं चाहिए होती, बहुत ही हार्डी प्लांट है दोस्तों और बिल्कुल भी हैवी फीडर प्लांट नहीं है। बहुत ज़्यादा इसको फर्टिलाइज़र या किसी भी तरीके का कंपोस्ट डालने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप एक बार इसे खाद दे दीजिए और फिर एक महीने बाद फिर थोड़ी खाद दे दीजिए, तो उससे ये प्लांट बहुत अच्छे तरीके से चलता रहता है।
बाकी दोस्तों ये जो प्लांट है इसको हरा भरा रखने के लिए मैंने आपको बता ही दिया है कि इसकी प्रूनिंग करते रहिए तो फिर ये हरा भरा रहेगा। और इसकी सनलाइट के बारे में मैं आपको बता दूं तो ये फुल सनलाइट में भी चल जाता है दोस्तों। और इसको अगर आप शेड में रखना चाहते हैं तो शेड में भी ये प्लांट बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ करता है। आ, बस इसको थोड़ी सेमी शेड में रखिए जहाँ हल्की फुल्की सनलाइट इसे मिल जाए एक या दो घंटे की, तब भी ये प्लांट दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ करता है। बहुत ही हेल्थ बेनिफिट भी इस प्लांट के होते हैं दोस्तों। आयुर्वेद में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, जैसे कि काफ़ी बीमारियों में इसका यूज़ होता है दोस्तों। सर दर्द, दांतों के कीड़े, मुंह से बदबू आना और डेंगू, मलेरिया, काफ़ी ज़्यादा बीमारियों में दोस्तों, चोट, सूजन, जोड़ों के दर्द, सर दर्द, ऐसी काफ़ी बीमारियों में दोस्तों इसके पत्तों का और जड़ों का यूज़ होता है। इसके पत्तों और जड़ों का चूर्ण बनाकर भी दोस्तों आप पेट दर्द में यूज़ होता है दोस्तों। बहुत ही बेनिफिट हैं दोस्तों इस प्लांट के, आप ज़रूर इसको अपने गार्डन में शामिल कीजिएगा और लगाइएगा। और बाकी दोस्तों इस प्लांट के बारे में जितनी भी इसके बेनिफिट हैं उसके बारे में बात की जाए कम है। इस प्लांट में से दोस्तों ये बहुत ही भीनी भीनी खुशबू आती है और वो खुशबू आपके पूरे गार्डन को महका देगी। अगर आप इस, आपने इसे घर में रखा हुआ है तो आपके घर में एक बहुत ही प्यारी सी खुशबू इस प्लांट की आएगी। और दोस्तों यही इस खुशबू की वजह से ही जो मक्खी और मच्छर होते हैं दोस्तों इस प्लांट के पास नहीं आते हैं। जहाँ पर ये प्लांट रखा होता है मक्खी मच्छर उस जगह से दूर ही रहते हैं। इसीलिए दोस्तों जिस घर में ये प्लांट होता है वहाँ डेंगू और मलेरिया का ख़तरा बहुत ही कम होता है। तो है ना दोस्तों, बहुत ही बेनिफिट वाला प्लांट ये, तो ज़रूर आप इसको अपने गार्डन में शामिल कीजिएगा। और अगर दोस्तों इस प्लांट के बारे में आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं आपको उसका आंसर दे दूंगी। और मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। Thank you.